हाय दोस्तों, नमस्कार। अब तक आप लोगों ने has have had का प्रयोग पढ़ा और has have had का प्रयोग करके हम कितने हिंदी के वाक्यों को अंग्रेजी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ट्रांसलेट कर सकते हैं। आपने किया, प्रैक्टिस किया, आपको लगा होगा कि बहुत आसान है और आसान होने के साथ साथ ये उपयोगी भी है। तो आज की वीडियो में एक कदम हम आगे बढ़ते हैं। आपने has have had का प्रयोग करते समय क्या देखा था उसको देख लीजिए, तो हम आगे इसको बढ़ाते हैं, ठीक है। Has have had का उपयोग आप वहां करते हैं, जैसे मैंने कहा यहां पर मेरे पास, मेरे पास एक किताब है, मेरे पास एक किताब है। अब आप जब ने इस, जब आपने देखा कि मेरे पास एक किताब है, सबसे पहले आपने क्या किया था, सब्जेक्ट लिया था। ज्यादा रिपीट नहीं करूं उस पर, आप रिपीट कर चुके हैं। सब्जेक्ट के पास, सब्जेक्ट के बाद है, पास के लिए, ये जो वर्ड पास है ना, इसके लिए तीन वर्ड आपके थे, हैज था, हैव था और हैड था। क्या क्या, हैज, हैव या हैड। उसके बाद ऑब्जेक्ट हुआ करता है, ठीक। लेकिन आप इसमें देखे होंगे ये has have had एक कैटेगरी का है, ये सिर्फ प्रेजेंट टेंस में ही लागू होता है, ठीक। जहां पर जिस सेंटेंस में मेरे पास एक किताब है, उनके पास एक घर है, तुम्हारे पास एक मकान है, तुम्हारे पास दिमाग है, ये सारे प्रकार से है हो पास में। लेकिन अगर ये पास्ट में हो जाता तो क्या करते, वहां पर हैड लगाते थे। मेरे पास एक कलम थी, आई हैड ए पेन। उनके पास एक घर था, ही हैड ए हाउस। तुम्हारे पास एक टीवी है, you have a TV, okay. लेकिन आज इसी सेंटेंस को अगर हम देखें थोड़ा सा, कि अगर मैं यहां लिखूं, यहां पर मेरे पास, मेरे पास किताब नहीं है, किताब नहीं है। अब इसमें आपने क्या देखा, वहां था मेरे पास किताब है और यह है मेरे पास किताब नहीं है। और जब आपने देखा कि मेरे पास किताब है, आई हैव ए बुक, और सिंपली क्या करते हैं कुछ लोग, मेरे पास किताब नहीं है, I have not a book, I have not a book. अब ध्यान देना दोस्तों, यहां पे आपको ये बताया गया है, ये जो has have had हम लोग पढ़ रहे हैं वह एज ए वर्ब पढ़ रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब नहीं। और वर्ब के बाद नॉट लगाने की परंपरा english grammar में नहीं है। तो आप अगर has have had के बाद में नॉट लगाते हैं, ऐसी कंडीशन में जब वो has have had आपका वर्ब बनकर आया है तो आप ग्रामेटिकली रॉन्ग हैं, सेंटेंस मीनिंगलेस हो जाएगा। ठीक, तो इसलिए मेरे पास एक किताब नहीं है, इसके लिए I have not a book, ये हमेशा हमेशा के लिए गलत हो जाएगा। तो क्या करेंगे इसके लिए, आइए देखते हैं। अगर मेरे पास किताब नहीं है, नहीं है तो आप वहां पर डू नॉट लगाएंगे या तो डज नॉट लगाएंगे। ये कैसे डिसाइड करेंगे? सिंपल सी बात है, अगर सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है तो आप क्या लगाएंगे? डज नॉट, और प्लूरल है तो क्या लगाएंगे? Do not. Does not, do not. ध्यान देना, सिंगुलर सब्जेक्ट में डज नॉट, प्लूरल में डू नॉट। और आगे जो आपका हैज या हैव आया हुआ है, जो हैज या हैव दिख रहा है उसको आप हैव ही करेंगे, सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल। अब ये देखिए, मेरे पास किताब नहीं है, ये हो गया आई, क्लियर। अब आई के बाद में आपको या तो डू नॉट लगाना है या तो डज नॉट, और आप अच्छी तरह से जानते हैं आई एक प्लूरल सब्जेक्ट के रूप में यूज होता है, इसलिए आप क्या लगाएंगे यहां पर? Do not. I do not, I do not. और हैव ये फर्स्ट फॉर्म में, इसका फर्स्ट फॉर्म है, I do not have a book, okay, मेरे पास किताब नहीं है, ठीक। लेकिन अगर मैं इसको बोल दूं सीमा के पास, सीमा के पास कुत्ता नहीं है, सीमा के पास कुत्ता नहीं है, तो आप देखिए अब यहां है हो हूं है, मैं प्रेजेंट है, आप क्या लगाने वाले हैं? डू नॉट या डज नॉट। आप पहले सीमा लिखेंगे, सीमा सब्जेक्ट है, सीमा सब्जेक्ट है। अब सब्जेक्ट के बाद में आपको क्या लगाना है, या तो डू नॉट या फिर डज नॉट। तो क्या लगाने वाले हैं? सीमा आपका सिंगुलर है तो क्या लग जाएगा? Does not. Seema does not, Seema does not. अब यहां एक बात ध्यान रखने वाली है, बहुत इंपॉर्टेंट। इसके पहले अफर्मेटिव में आपने सिंगुलर के लिए हैज लगाया था, प्लूरल में हैव लगाया था, लेकिन जब आपने do not does not use कर लिया तो वहां पर डज हैज का यूज नहीं करोगे, हमेशा हैव ही रहेगा, चाहे तो ये सिंगुलर हो या प्लूरल हो, एक वचन हो अनेक वचन हो, एक वचन हो बहुवचन हो, आप वहां पर हैव ही लगाएंगे, ठीक है। Seema does not have a dog, a dog, ठीक, इस प्रकार सेंटेंस पूरा हो जाएगा। लेकिन अगर इसी सेंटेंस को मैं ऐसे बोलूं, रवि के पास, रवि के पास पैसे नहीं थे, पैसे नहीं थे। अब ध्यान देना, अब पास था थी थी में आपने क्या यूज किया था, हैड का। रवि के पास पैसे थे, रवि हैड मनी। अगर रवि के पास पैसे नहीं थे, नेगेटिव हुआ ना, तो आप क्या करेंगे, यहां पर सब्जेक्ट लेंगे रवि। अब यहां पर हैड था ना, था थी थे है ना, उसके लिए आपको डिड नॉट लगाना है। Ravi did not, Ravi did not, Ravi did not. अब जो हैड है उसका फर्स्ट फॉर्म ध्यान रखना, हैज have हैड अभी हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो वर्ब पढ़ रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब नहीं पढ़ रहे हैं। तो Ravi did not have, Ravi did not have money, ये होगा आपका सेंटेंस। और उसी प्रकार से अगर उसके पास किताब नहीं होगी, किताब नहीं होगी, गा गी गे आता है, तो आप गा गी गे के रूप के बारे में टेंस में, सेंटेंस में पढ़ चुके हो, फ्यूचर होता है। और फ्यूचर में दो हेल्पिंग वर्ब होते हैं, एक होता है साल और एक होता है विल। ध्यान देना, साल और विल। अब यहां पर साल और विल हम सिंगुलर प्लूरल के रूप में नहीं लेंगे, कैसे लेंगे, ये लेते हैं साल का यूज करते हैं आई और वी के लिए, माने फर्स्ट पर्सन, और बाकी सेकंड या थर्ड के लिए विल का यूज करते हैं। अभी सेंटेंस देखिए, रमन के पास कार नहीं होगी, कार नहीं होगी, रमन के पास कार नहीं होगी। अब यहां पर क्या करेंगे, रमन करेंगे, ठीक है। अब रमन चूंकि थर्ड पर्सन है, आप वहां क्या लगाएंगे, will not, Raman will not, Raman will not. अब है, है भी रहेगा पास में, will not have a car. अब यहां पर एक बात ध्यान देने वाली है, आपने देखा साल का यूज आई और we, I mean first person में करेंगे, बाकी सब में विल करेंगे। लेकिन आजकल मॉडर्न एज में आप विल का यूज हमेशा कर सकते हैं, फर्स्ट पर्सन में भी, थर्ड में भी और सेकंड में भी। तो अगर आप I shall not have pen, मेरे पास पेन नहीं होगी, I will not have pen, मेरे पास पेन नहीं होगी, इट्स एक्चुअली राइट, आप इसको कर सकते हैं। इसके बारे में डिस्कस हम विस्तार से बाद के वीडियो में करेंगे, विल या शैल में चेंज कैसे होता है, ठीक। तो मुझे यकीन है कि आपको ये समझ आ गया होगा। अब do not have, does not have, did not have और will not have, इसके सेंटेंसेस को आइए देखते हैं। एक एक सेंटेंस हम सबका लेने वाले हैं। यहां पर देखिए, पहला, रेखा के पास पैसे नहीं है, रेखा के पास पैसे नहीं है, ध्यान आप यहां देंगे, यहां अगर ये है हो हूं है तो आपको डू नॉट डज नॉट लगाना है। अब बताइए, रेखा है यहां पे सब्जेक्ट है, रेखा अब यहाँ क्या लगाएंगे, डज नॉट या do not, simply does not. क्यों डज नॉट? क्योंकि रेखा सिंगुलर है। Rekha does not, Rekha does not. पास, Rekha does not have, पास का क्या होगा? Have. Rekha does not have money, ये आपका सेंटेंस हो गया। सेकंड देखिए, सीमा के पास कार नहीं है। अब सिंपली एकदम जैसे ऊपर वैसे यहां पर है, सीमा, सीमा हो गया। अब सीमा सिंगुलर है तो क्या लगाएंगे? Does not. Seema does not. पास के लिए have, Seema does not have a car, Seema के पास कार नहीं है। अब थर्ड देखेंगे, यहां आप समझ में आ जाएगा। मेरे पास, मेरे क्या है? आई, आई क्या है? प्लूरल होता सिंगुलर है, लेकिन इसके साथ हम मोस्टली प्लूरल का वर्ब यूज करते हैं, ठीक। आई, अब आई के साथ क्या लगाने वाले हैं? डज नॉट या do not? Do not. I do not, I do not have books, मेरे पास किताबें नहीं है, I do not have books. Clear ना? अच्छा, इसके बाद ऐसे ढेर सारे सेंटेंस आप बनाइए और फ्रैंकली बोलिए। एक बात याद रखना, इसे लिख करके नहीं बोलना है। सिंपली आप बैठे हैं कहीं पर खुले आसमान में, मैदान में, घर में, घर के अंदर, टीवी के पास, कहीं भी बैठे हैं तो आप यहाँ पर धड़ल्ले से बोलिए, I don't have water, you don't have pen, she doesn't have car, she doesn't have house, he doesn't have dog. ऐसा, उसके पास कार नहीं है, मेरे पास बंगले नहीं, उसके पास किताबें नहीं, उसके पास घर नहीं, उसके पास मकान नहीं, इनके पास दुकान नहीं है। ऐसा करके आप frankly, I don't have car, you don't have pen, she doesn't have car, she doesn't have pen, इस प्रकार से फ्रैंकली आप सेंटेंस बनाइए, धड़ल्ले से फ्रैंकली बोलिए। तो ये तो हो गया आपका डज नॉट और डू नॉट का आपने देख लिया। तो जरा हम देखते हैं आगे के पोर्शन में क्या है वहां पर, सेकंड पेज। अब यहां पर आप देखें, यहां ध्यान से, यहां पर सब में था थी थे है। अब था थी थे होने के बदल गया, ये है मेरे पास सौ रुपए नहीं थे होगा। था थी थे तो इसका मतलब क्या करेंगे, सब्जेक्ट करेंगे, सब्जेक्ट बाद में डिड नॉट करेंगे, subject plus did not plus have, सब में सब्जेक्ट डिड नॉट हैव। यहां पर सिंगुलर प्लूरल जैसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंगुलर में भी डिड नॉट हैव, सिंगुलर में भी डिड नॉट हैव। अब इसका सेंटेंस देखेंगे, उनके पास दोस्त नहीं थे। अब उनके पास में आप कर देंगे ही, ओके, नहीं थे तो क्या होगा, did not, he did not, पास में हैव हो गया, ही डिड नॉट हैव क्या, दोस्त, friends, he did not have friends, I don't have, I didn't have friends, मेरे पास दोस्त नहीं थे, मेरे पास कार नहीं थी, I did not have cars. आपके पास, आपके पास मकान नहीं था, यू, यू डिडंट हैव, आपके पास मकान नहीं था, you did not have house. उसके पास कुत्ते नहीं थे, he had not, he did not have dogs. ठीक है, अभी देखें He did not have friends, he did not have friends. Next, Rama के पास दुकान नहीं थी। अब ये रमा हो गया सब्जेक्ट, एक तो फिक्स है, यहाँ पर तो हमें सिंगुलर प्लूरल देखना नहीं है, तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, did not. Did not क्यों लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर था थी थे है, ठीक। रमा did not have क्या, शॉप, रमा के पास दुकान नहीं थी। थर्ड, लता के पास भाई नहीं था। अब लता के पास भाई नहीं था, ये सेंटेंस और तरीके से हिंदी में बोला जा सकता है, लता के भाई नहीं था, लता के पास भाई नहीं था मतलब लता के भाई नहीं था, लता को भाई नहीं था, मीनिंग वही होगी पास में, क्या हो जाएगा, Lata. Lata did not have brother, Lata did not have brother. Next, मेरे पास सौ रुपए नहीं थे, I didn't, I did not have हो गया हंड्रेड रुपीज, मेरे पास सौ रुपए नहीं थे। इस प्रकार से आपने देखा पहले में लास्ट में पास के साथ में है हो हूं, मैंने प्रेजेंट में है, आपने वहां सब्जेक्ट के बाद में डज नॉट डू नॉट लगाया है according to the number of person. अगर पर्सन सब्जेक्ट सिंगुलर है डज नॉट लगाया, प्लूरल में डू नॉट लगाया, ठीक है। और अगर यहां पर था थी थे होता है, आपने क्या किया है, डिड नॉट लगाया है, डिड नॉट के बाद में हैव लगाया है। यो उसके पास दोस्त नहीं थे, he had, he, he did not have friends. Rama के पास दुकान नहीं थी, Rama did not have shop. Lata के पास भाई नहीं थे, Lata did not have brother. मेरे पास सौ रुपए नहीं थे, I didn't have hundred rupees. अब अगली कड़ी में हम ये देखेंगे कि अगर यही फ्यूचर में होगा तो क्या करने वाला, सिंपल सी बात है, फ्यूचर पहचान है, लास्ट में गा गी गे होता है, यहां पर फ्यूचर है। तो इसका नियम देखिए, सबसे पहले आप लगाएंगे सब्जेक्ट, सॉरी क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद में आप यहां करेंगे will not plus have, subject will not have, आ गया ऑब्जेक्ट। अब देखें यहां प्लस ऑब्जेक्ट, यहां क्या है, किरण के पास पानी नहीं होगा, तो क्या होगा यहां पर, Kiran will not have water, Kiran के पास पानी नहीं होगा। लड़कों के पास खाना नहीं होगा, boys will not have food. ठीक, मेरे पास आप नहीं होंगे, आप मेरे पास आप नहीं होंगे, I will not have you, I will not have you. इस प्रकार से आपने has have had का यूज देखा इसमें नेगेटिव फॉर्म में। इसके पहले की वीडियो में आपने अफर्मेटिव में देखा था, अभी यहाँ पर क्या देखा, नेगेटिव देखा था। अब मुझे विश्वास हो गया है कि आप कभी भी has have had के बाद में नॉट का यूज कभी भी नहीं करेंगे अगर वो has have had verb बन के आया है तो। ठीक, अगर हेल्पिंग वर्ब बनकर आया है तो वो अलग बात है, वहां पर आप नॉट का यूज करेंगे, लेकिन वर्ब बनकर आया है तो has have had का यूज नहीं करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? हाँ, अगर आप पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि मेरे द्वारा अपलोड की गई कोई भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और जितना हो सके अपने दोस्तों में, फ्रेंडशिप सर्कल में, रिलेटिव को, भाई को, बहनों को शेयर करना ना भूलें, क्योंकि यह एक बहुत ही पवित्र काम है ना। लोगों को एजुकेशन देना बड़ा पवित्र काम है और आप फ्री में ये काम कर रहे हैं, थोड़ा सा आपको शेयर करके। ठीक, तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट टाइम में हम लेकर आ रहे हैं, अगर इंट्रोगेटिव होगा तो क्या करेंगे, क्या उसके पास पेन होगी, क्या हमारे पास मकान है, ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी ज्ञानवर्धक बातों के साथ।